खबरों के लिए सब्सक्राइब करें TDC NEWS. सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं। नमस्कार, TDC NEWS के लिए मैं नरेंद्र त्रिपाठी। ऐतिहासिक जीत हासिल करते हुए 30 मई को Narendra modi ने दूसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ली। राष्ट्रपति भवन में चल रहे शपथ ग्रहण समारोह के दौरान पूर्वांचल के लोगों की नजरें अगर किसी को खोज रही थी तो वो थे Ghazipur के पूर्व सांसद Manoj Sinha. हर शख्स भीड़ में सांसद को खोज रहा था। हालांकि शुरुआत में जब मेहमानों का आना जाना लगा तो कुछ क्षण के लिए Manoj Sinha दिखाई भी दिए, लेकिन उसके बाद तो वो कहीं नहीं दिखे। कोई कह रहा था कि Manoj Sinha ऊपर शपथ लेने वाले मंत्रियों की कतार में बैठे हैं, तो कोई कुछ कह रहा था। जितने तरह के लोग उतने तरह की बातें। लेकिन जैसे ही प्रधानमंत्री Modi ने अपना शपथ खत्म किया, कैमरे की नजर सामने बैठे लोगों पर गई तो यूपी के मुख्यमंत्री Yogi adityanath के बगल Manoj Sinha दिखाई दे गए। फिर क्या था, लोगों के मन में एक बार फिर से आस जग गई कि हो सकता है प्रधानमंत्री Modi Manoj Sinha को अपने मंत्रिमंडल में शामिल जरूर करेंगे। लेकिन जैसे जैसे शपथ ग्रहण करने वाले मंत्रियों की तादाद बढ़ती रही, पूर्वांचल के लोगों की सांसें थम रही थीं। इस बीच जब प्रदेश अध्यक्ष और पूर्वांचल के कद्दावर नेता डॉक्टर महेंद्र पांडे का नाम पुकारा गया तो मानो ऐसा लगा बस अब इसके बाद Manoj Sinha का नाम ही आने वाला है। लेकिन वक्त बीतता गया और Ghazipur समेत पूर्वांचल के लोगों पर मायूसी छाती गई। फिर भी पूरी जनता टकटकी लगाए बैठी रही और तब तक बैठी रही जब तक अंठावनवें मंत्री के रूप में देबाश्री चौधरी ने शपथ नहीं ली।
I, Debashree Chaudhuri, do swear in the name.
इसके बाद समारोह के समापन की घोषणा हुई
माननीय राष्ट्रपति महोदय, आपकी आज्ञा हो तो समारोह समाप्त किया जाए।
और इसी के साथ पूरे दो घंटे टीवी के सामने बैठकर शपथ ग्रहण समारोह को देखने वाले पूर्वांचली निराश हो गए। हालांकि लोगों को ये उम्मीद जरूर बंधी है कि सरकार में न सही संगठन में Manoj Sinha को जरूर कोई बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी, लेकिन वो क्या होगी और कब मिलेगी ये वक्त बताएगा। अपडेट जानने के लिए सब्सक्राइब करें TDC NEWS.